परम सतकार्योग सासंग जी रसनाब वित्तर करिये त्याखिये तांसीरी साथगुरू नानक देव जी, तांसीरी साथगुरू जगजीत सिंग जी, तांसीरी साथगुरू उदे सिंग जी साथ संगे जी आजदी साखी रसी लेख है साखी गवा महक चरावन दी चली एक दिन गुर नानक देव जी ते पिता ने आख्या पुत्तर नानक तु अपने कारदिया गवा महिया चार ले आया गार अग्ये ता नौकर जान देसान ते हुन तुसी आपी जावो ता हच्छी तरा रजा आखेल आया करो नाने बाहर फिर के प्रसन रहेंगा अते तेरा मन पर्चिया रहेंगा ता शीरी साथ गुर जी बोले हे पिता जी जो कुछ आप कहोगे सोई में करांगा जी वड़ी सुवेर होई ता गुरु जी उठे ते माता जी ने कुछ खाने वासते लाडबान दीता ते इशनान करवाय कर हाथ वीच एक छटी दे दिती शीरी गुरु जी गुवा मैया दे रस्से खोल के बाहर लै गए मानो शीरी कृष्ण जी दे समान ब्रिज में गुवा चारने गए हन ब्रिंदावन को आगे माहराज जी गुवा को चारते एक सुन्दर अस्थान देखे एकंत वीच बैट गए और समाधी में इस्थित हो गए शीरी परमेश्वर जी दी बंदगी में लिवलीन होए रहे जो गउवा मैया माहरास दिया चर्दिया चर्दिया एक बड़ी सुन्दर पहली हरी प्रफूलत होई देखकर उसमें जाय वड़िया साब चारकार राजके उसी खेत के विखे बैट रही है संपूरन खेत उजाड कर इतने में खेत का मालक आया देखे ता खेत खाय कर गउवा मैया बैट रही है हन ता उसने गुरुनानक जी नो आख्या पाई तू पटवारी दा पूत है ता मेरी खेती सब उजाड देती है इस उजाडे ने जबाव कर तू पला चरावा बनेया है गुरुनानक जी आख्या पाई तेरा ता कुझ नहीं उजड़या तू क्यों बोलदा है क्या होया जो किसे पशुने मूँ पाया खुदाए इसी वीच भरकत कर सी ता ओ चुप ना करे लगा नानक जी ना लड़न ता नानक जीते ओ जीमीदार दो मी चगड़ते चगड़ते राय बुलार दे पास आए जो तलवनडी दा हाकम सी ता उस खेत वाले पुकार किती राय बुलार जी तेरे पटवारी दे पुतर ने मेरा सारा खेत उजाड़ दीता है ता पासो लोग का आख्या जो नानक ता दिवाना है पर कालू नू सद्दो ता राय ने राय बुलार ने कालू नू सदवाया, जद कालू आया, ता राये ने आख्या कालू, तो इस पुत्तर नू समझाना गयो नहीं, जो गरीब दा खेत उजाडा आया है, पला दिवाना कार छोड़्या है, पाई जाये कर इस दा उजाडा पार दे, नहीं ता ये तुरक है, पुकार कर सी, ता क ना आख्या, राये भुलार जी, मै क्या करां, ए ता मस्तान नहीं होए रहना है, कुछ काम करदा नहीं है, ता राये आख्या कालू, तु जाके उजाडगा पार दे, और मैं कुछ नहीं आकदा, ता नानक जी आख्या, राये जी, तुसे क्यो लड़दे हो, ओ थे ता एट भी नहीं उजड़या होया, ते किसे पशु पैर भी नहीं पाया, एता एमी ही कूकदा है, ता ओजाट बोल्या, मेरा खेत सब उजड़ गया है, मैं मुठा हां, मेरा नियाओ करो, ओथे ता एक बुट्टा भी नहीं रहा, ता नानक जी आख्या राय जी, तुसी कोई आपना आदमी पेज देवो, ओथे, ता एक पठा भी नहीं टुक्या, ता राय बुलार ने आपने प्यादे पेज दिते, जाओ जाय कर देखन, ता खेती सब सावत खड़ी है, एक पठा भी नहीं खादा गया, चुफेरे फिर के वेक्या, किदरे पशुदा खोज भी नजर नहीं आया, ता वो जाट वेक के अस्चर्ज होए गया, प्यादे मूड अखन लगे राय जी, खेती ता सब सावत खड़ी है, हरी परी है, एक भुट्टा भी नहीं टुक्या, ता राय बुलार ने खेती वाले नू चुठा गिता, ता शिरी गुरु नानक जीते कालू दो में कार नू आये, अग्ये साखी पर छावे दी चली, सम्मत पंदरा से पैंती विसाख्वी शिरी गुरु नानक जी गवा मैया चारिया हैं, जा एक दिन होया, ते मजी चारण गए, जाद दुपैर होई, ता अननद प्रसन हो, एक दरख दे हेट बै गए, ते मजी चावे बै गई ता नानक जी चुन्नी हेट विचाये के सोंगे, पर छावा टाल गया, शिरी गुरु नानक जी दे मुँपर तुपा आ गई, ता गर्मी करके प्रसिन्ना आ गया, ता शेशनाग अपना स्वामी जानके आया, सुफेद रांग का था, ते फान पसार कर मुँपर चाया करी, पर कनक दे काच दे दिन आहे, ता राय बुलार कुमदा कुमदा उस रस्ते आये गया, देखे ता इक नीगर सुत्ता ब्या है, ते नाग कोल बैठा होया है, ते सीर पर फान दी चाया किती होई है, राय बुलार देखके खड़ा होये गया, जीविच विचार लगा, पाई जे ता ए नीगर जीवदा है, ता कोई ओलिया अंबिपा, ते जेकर सरप सा पी गया है, ता ए मार गया है, ए विचार दा सी, ता पिछो आदमी आए, ता राय आख्या, पाई ए नीगर देखो, जो कौन सुत्ता है, ओ देखन ता कालू पटवारी दा पुत्तर नानक सुत्त प्या है, ता उना आख्या राय जी, तेरे कालू पटवारी दा पुत्तर है, ता राय आख्या, इसनू जगाओ, जाओ नेडे गए, ता सरप गूम होए गया, ता उना नानक नू जगाया, शीरिगुर नानक जी उट बैठे, देखे, ता सीरते राय जी खड़ा है, ता नान जी हाथ जोड के राय नू सलाम किता, राय बुलार कोडे उत्तों उतर के, नानक जी नू गालना लाया, ते मत्था जुम्या, हाथ जोड के बंदगी आखी, बहुत अदव किती, सब लोग हैरान होएगे, आख्या लगे पाई, इस नीगर, उत्ते राय दी, बहुत मेहरवा नी है, फिर राय कार आया, ते कालू नू सदवाया, जा कालू आया, ता राय ने कालू नू आख्या कालू, तेरा जो नानक पुत्तर है, इस ताई कदी भी चिड़की ना ही, ते कोडा भी कदी ना बोली, ते कदी इस पुत्तर दा मून ना फिट कारी, एते महापूरक है, कालू तू भी निहाल है जो इस देकार ऐसा पुत्तर पैदा होया है ता कालू आख्या पलाराई जी वड़ा उसी ता जानांगे हुंता कामकार कोई नहीं करदा अती जो कुछ वस्तू को रो ले जान्दा है सो बाहर सुट्टा हुदा है ए बात कहकर कालू अपने कारनों आया इक दिन नानक जी फिर मजजी जारन गए ता बाहर जाके सो गए दुपैर होई ता सब द्रखता दे परचावे टाल गए जित्थे नानक जी सुत्ते से उस दा परचावा ना फिर या फिर काच कारके राई जी आया देखे ता होर परचावे टाल गए सी ते उ परचावा ट चलिया ही नहीं सी, ए वेके राय बंदगी कारके चलिया गया, ता लोका नू आखन लगा पाई, एक आलू दा पुत्तर नानक पूरन पूरक है, सदा इस दियां सब ये बाता अश्चर्ज देखिया हैं, अगे खेती दी बात होई, पिछो सरप दी होई, अटे हुन पर चावा खड़ा रहा है, ता राय बुलार उस्तत करदा, अपने कार्णू आया, ते गुरु जी दी ओहा चालिया आई, ता पिता आखे पुत्तर लोका ने उलाम्बया, मैंनू जीच किता हा, तू समझता, शीरी गुरु के आपला पिता जी, जो आखोगे, मैं सो ही करांगा, सारे ह आखिये तान तान, तान तान साथगुरु नानक देव जी, तान तान शी साथगुरु जगजीत सिंग जी, साधियोना दी चर्नाती, अनीका अनीका मरी डंडात बंदना है जब पिता है